पर एक stability order of carbocatins is तो carbocatins यहाँ पर सभी options में कुछ जगा पर 3 degree carbocatins है तो यहाँ पर 3 degree पर 1, 3 पर 0 degree तो एसे होता है stability का order इस तरह से कि 3 degree में ज़्यादा alpha hydrogens होते हैं और वहाँ पर hyperconjugation ज़्यादा हो सकता है एसा गर हम देखेंगे तो यह third option में है यहाँ पर कर्बन जो यह 3 degree है क्योंकि वो 3 दूसरे कर्बन से connected है यह सबसे जदा stable होगा उसके बाद यह 2 degree carbocatan है क्योंकि यह carbon जो वो 2 carbon से connected है यहाँ पर यह 1 degree है क्योंकि एक से connected है और यह carbon किसे से भी connected नहीं है दूसरे कारवन से तो इस जिरू डिगरे है इसलिए इस तरह से order होता है तो option c जो है वो इसका correct answer होगा